इस कहानी की शुरुआत में एक वीरान से रेगिस्तान को दिखाया जाता है, जहां पर एक छोटा बच्चा अकेला चल रहा था, जो कि एक अजीब बात थी। पर इससे भी बड़ा झटका हमें तब लगता है जब उस बच्चे के हाथ में एक इंसान की उंगली को देखते हैं, जिसे वो बच्चा चबा रहा था और खाने की कोशिश कर रहा होता है। जिसके बाद हम स्टोन नाम के एक आदमी को देखते हैं, जो कि एक फोटोग्राफर है और यहाँ पर सूरज ग्रहण की अच्छी फ़ोटो लेने आया था, जो उसे मिल भी जाती है, जिनके बाद वो यहाँ से जाने लगता है। पर इसी बीच उसे एक पेड़ की छांव में रोते हुए एक बच्चा दिखता है, जो स्टोन से ये कहता है कि वो यहाँ खो गया है और मुझे मेरे माता पिता के पास जाना है। और स्टोन वहाँ खड़े होकर सोचने लगता है कि किया क्या जाए। पर तभी वो बच्चा सामने की तरफ इशारा करके उसी तरफ चलने लगता है, ये बोलते हुए कि मेरे माता पिता उस तरफ गए हैं। और स्टोन उसे अकेले नहीं छोड़ना चाहता था, इसलिए स्टोन उसके पीछे पीछे चलने लगता है, जिससे वो काफ़ी दूर तक आ जाता है। और वो बच्चा विंडम की तरफ अजीब सी स्माइल करता है, क्योंकि वो उसे जानबूझकर इतनी दूर लाया था ताकि वो रास्ता भटक जाए। और उस बच्चे के जाने के बाद स्टोन रास्ता भटक गया था और उसे पता नहीं है कि उसे जाना की तरफ है, इसलिए वो एक जगह ढूंढकर वहीं पर लेट जाता है। पर तभी उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं और वो उन आवाज़ों का पीछा करते हुए एक काफ़ी गहरी खाई के पास आ जाता है। मगर उस खाई में उसे एक घर नज़र आता है। तब वो मदद मांगने के इरादे से उस खाई में लगी एक रस्सी की सीढ़ी के सहारे उतर जाता है और उस घर में जाकर नॉक करता है। मगर जब काफ़ी देर तक कोई दरवाज़ा नहीं खोलता है तो वो देखता है कि दरवाज़ा खुला है, तो वो खुद ही दरवाजे से अंदर चला जाता है, जहां उसे एक सुंदर सी लड़की दिखती है और लड़की का नाम अलीना है, जो खाना बना रही थी। पर स्टोन को अपने घर के अंदर आते देखने के बाद भी वो लड़की कोई रिएक्शन नहीं देती। तब स्टोन उसे बताता है कि वो यहाँ खो गया है और यहाँ से बाहर निकलने के लिए मदद बुलानी है। इसलिए स्टोन उस लड़की से पूछता है कि उसके पास कोई फ़ोन है, क्योंकि उसके मोबाइल में नेटवर्क नहीं है। मगर वो लड़की स्टोन की बात का कोई जवाब ही नहीं दे रही थी और वो लड़की स्टोन से कहती है कि खाना खा लो, और उसने खाने की दो थाली लगाती है। तब स्टोन अलीना को सारी कहानी बताने लगता है, कैसे वो एक बच्चे की वजह से यहाँ फंस गया। लेकिन अलीना उसकी बातों में कोई दिलचस्पी नहीं लेती और उसे कहती है कि रात काफ़ी हो गई है, अब तुम्हें सो जाना चाहिए। और स्टोन के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, इसलिए वो रात में वहीं लेट जाता है। पर तभी अलीना उसके सामने ही कपड़े बदलने लगती है और स्टोन उसकी तरफ देख रहा था। अब अगली सुबह जब अलीना सोई हुई थी, स्टोन उठकर जाने लगता है, लेकिन जब वो घर के बाहर निकलता है वो देखता है कि जिस सीढ़ी से वो नीचे आया था अब वो सीढ़ी यहाँ नहीं है और ये जगह काफ़ी गहराई में थी और इसके चारों तरफ बड़ी बड़ी चट्टानें थीं और यहाँ से बाहर निकलने का और कोई रास्ता नहीं था।
अलीना जब सो के उठती है तब स्टोन उससे पूछता है कि वो सीढ़ी कहाँ गई जिससे वो रात में आया था, मगर अलीना पहले तो उसे कोई जवाब नहीं देती है, पर स्टोन के बार बार पूछने पर वो उसे बताती है कि वो उन लोगों ने हटा दी होगी क्योंकि कभी कभी वो सीढ़ी ले जाते हैं। तब हैरानी से स्टोन पूछता है कि कौन लोग, क्या यहाँ और भी लोग रहते हैं? मगर अब फिर अलीना उसे इस बात का कोई जवाब नहीं देती, जिसके बाद स्टोन उन लोगों का इंतज़ार करने लगता है जिनका जिक्र अलीना कर रही थी। अब दोपहर हो जाती है और कोई वहाँ नहीं आता, इसलिए स्टोन खुद ही उन पहाड़ों पर चढ़कर निकलने का फैसला करता है। मगर जैसे ही वो उन चट्टानों को छूता है तो उसके हाथ जलने लगते हैं, क्योंकि वो पत्थर गर्मी और धूप में तपकर काफ़ी गर्म हो चुके थे। और अब ऐसे ही फिर रात हो जाती है और मजबूरी में स्टोन को एक और रात वहीं गुजारनी पड़ती है। मगर अगले दिन भी जब वहाँ कोई नहीं आता तब स्टोन अलीना के घर से एक कुल्हाड़ी और कपड़ा लेकर चट्टान पर चढ़ने की कोशिश करने लगता है, लेकिन तभी कोई ऊपर से एक मरी हुई मुर्गी उस पर फेंक देता है, जिससे स्टोन का ध्यान भटक जाता है और बैलेंस बिगड़ने की वजह से वो वहाँ से नीचे गिर जाता है। अब इतनी ऊपर से गिरने के कारण उसे काफ़ी चोट लग जाती है और वो बेहोश हो गया था और उसे ऐसे ही बेहोश पड़े हुए रात हो जाती है। और जब उसे होश आता है वो देखता है कि गिरने के कारण उसकी ही कुल्हाड़ी उसके पैर में लग गई थी, जिससे वो दर्द से ज़ोर ज़ोर चिल्लाने लगता है। और जब अलीना वहाँ आती है वो उस कुल्हाड़ी को उसके पैर से निकाल देती है और उसे अंदर ले जाती है, जहाँ वो उसकी मरहम पट्टी करती है। अब ऐसे ही स्टोन को वहाँ 2 दिन और हो जाते हैं। वो हर रोज़ बाहर आकर सीढ़ी को देखता है, मगर वहाँ कोई सीढ़ी नहीं होती। तब एक दिन गुस्से में स्टोन बाहर आकर ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है और कहता है कि अगर कोई पहाड़ी के ऊपर है तो मेरी मदद करो। मगर जब वहाँ कोई नहीं आता है तब वो अलीना पर गुस्सा करने लगता है और उससे पूछता है कि तुम कौन हो और आखिर मुझसे चाहते क्या हो, तुम लोगों ने मुझे यहाँ कैद कर रखा है। तब अलीना उसे कहती है कि मैं तुम्हारा ध्यान रख सकती हूँ, तुम्हें खाना और तुम्हारी सारी ज़रूरत की चीज़ें भी दे सकती हूँ। पर स्टोन उसे कहता है कि उसे कुछ नहीं चाहिए, उसे बस यहाँ से बाहर जाना है अपनी दुनिया में। पर इसी दौरान अलीना स्टोन के पास भी आती है, लेकिन स्टोन उसे अपने से दूर कर देता है और फिर अलीना वापस अंदर चली जाती है। लेकिन कुछ देर बाद वहाँ चट्टान पर स्टोन को एक लड़का दिखाई देता है जो स्टोन को आवाज़ लगाते हुए पूछते हैं कि क्या हुआ, जिस पर स्टोन उस लड़के से मदद करने को कहता है क्योंकि वो इस जगह पर फंस गया है। इसलिए वो लड़का उसकी मदद करने को तैयार हो जाता है और एक रस्सी को नीचे लटका देता है जिसे स्टोन अपने शरीर पर बांध लेता है और उस लड़के को ऊपर खींचने को कहता है और वो लड़का उसे ऊपर खींचने लगता है। पर वो लोग स्टोन को आधे रास्ते में ही लटका कर छोड़ देते हैं, जिससे स्टोन उन्हें आवाज़ मारकर उसे ऊपर खींचने को कहता है, पर ऊपर से कोई भी आवाज़ नहीं आती। इसलिए स्टोन खुद ही ऊपर चढ़ने की कोशिश करने लगता है, पर वो चढ़ नहीं पाता। और कुछ देर बाद वहाँ एक लड़का स्टोन के ऊपर सूसू कर देता है, जिससे वो उन पर चिल्लाने लगता है। इसलिए वो लोग मिलकर स्टोन की रस्सी को ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगते हैं, जिससे वो उन पर चिल्लाने लगता है और उसकी आवाज़ सुनकर अलीना बाहर आ जाती है, जो उन्हें ऐसा करने को मना करती है। पर तब तक स्टोन एक चट्टान से टकराकर बेहोश हो जाता है और जब उसकी आंख खुलती है वो फिर से घर के बाहर आ जाता है, जिससे अलीना बोलती है, अब तुम यहाँ से कभी नहीं जा सकते क्योंकि वो लोग तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देंगे और तुम्हें अब यहीं पर रहना होगा। ये सुनकर स्टोन का हौसला टूट जाता है और अब अलीना स्टोन के साथ रहकर उसका ख्याल रखती है, साथ ही वो उसे कुछ कपड़े भी देती है। अब काफ़ी दिन स्टोन को यहाँ रहते हुए हो गए थे, इसलिए वो यहाँ कुछ बीज बोने लगता है ताकि उनके खाने का इंतज़ाम हो सके। पर तभी उनमें से एक लड़का उन लोगों के लिए कुछ सामान नीचे भेज देता है जो कि खाने का सामान था। और अब अलीना स्टोन के लिए उस रात चिकन बनाती है और उसे वाइन भी पीने को देती है। अब अलीना अपने कपड़े उतारकर स्टोन के पास आ जाती है, जिसके बाद ये दोनों इंटीमेट होते हैं। अब ये दोनों एक दूसरे के साथ टाइम बिताने लगते हैं। लेकिन एक दिन वो लड़का जो उनके लिए खाना लाया था वो स्टोन को काम करता देख उससे पूछता है, तुमने ये कहाँ से सीखा? जिससे स्टोन उसे बताता है ये उसने पढ़ाई से सीखा है। जिस पर वो लड़का बोलता है, मुझे भी पढ़ना पसंद है। इसलिए स्टोन उससे कहता है, मैं तुम्हें पढ़ा सकता हूँ, लेकिन इसके लिए तुम्हें मुझे बाहर निकालना होगा। जिससे वो लड़का उसकी मदद करने को तैयार हो जाता है, लेकिन उसे ये काम चुपके से करना होगा ताकि उन लोगों को पता ना चले। इसलिए वो स्टोन को इंतज़ार करने को कहता है। पर तभी यहाँ उनमें से एक लड़का आ जाता है जो दोनों की बातें सुन लेता है, इसलिए वो उस बच्चों को यहाँ से ले जाता है। अब अगले दिन अलीना स्टोन से उस बच्चे के बारे में पूछने लगती है, जिससे स्टोन उसे बताता है वो दूसरे बच्चों की तरह नहीं है, वो पढ़ना चाहता है। अब अगले दिन अलीना ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है क्योंकि उन लोगों ने उस लड़के को मार दिया होता है जिसने स्टोन की मदद करने की कोशिश की थी। और अलीना इसलिए रो रही होती है क्योंकि वो लड़का उसका बेटा था और उसके भाइयों ने ही उसे मार दिया होता है। इसलिए अलीना उसकी मौत का जिम्मेदार स्टोन को मारने लगती है और वो उसके सर पर मारकर उसे बेहोश कर देती है। अब कुछ महीने बीत जाते हैं, जहां हम स्टोन को एक पिंजरे में बंद देखते हैं जिसे अलीना ने बंद किया था, और उसकी हालत किसी जानवर की तरह हो जाती है। पर एक दिन स्टोन वहां एक लड़की को देखता है जिससे वो चुपके से मदद बुलाने को कहता है, इसलिए वो लड़की अपने दोस्तों के पास चली जाती है। पर कुछ देर बाद जब स्टोन उस लड़की को देखता है, उन लोगों ने उसे पकड़ लिया था, जिसे वो लोग स्टोन के सामने ही मार देते हैं। ये देखकर स्टोन समझ जाता है वो यहाँ से कभी नहीं निकल सकता। इसीलिए जब अलीना स्टोन को खाना देने आती है, हम देखते हैं अलीना प्रेग्नेंट है और ये बच्चा स्टोन का है। इसलिए स्टोन अलीना की हर बात मानने को तैयार हो जाता है और उससे कहता है, तुम बस मुझे इस पिंजरे से निकाल दो। लेकिन अलीना स्टोन से कहती है, ये फैसला तुम नहीं कर सकते, और ये कहकर यहाँ से चली जाती है। अब एक दिन अलीना को काफ़ी तेज़ दर्द होने लगता है क्योंकि उसकी डिलीवरी होने वाली थी, इसलिए वो स्टोन के पास जाकर उसे खोल देती है और उसे मदद करने को कहती है। लेकिन स्टोन को वहां बाहर जाने की सीढ़ी दिखाई देती है, जिससे उसके पास अब मौका है यहाँ से निकलने का। लेकिन इस दौरान अलीना एक बच्चे को जन्म देती है, जिसे देखकर स्टोन रुक जाता है और वो एक लड़की थी, जिससे अलीना स्टोन का शुक्रिया अदा करती है क्योंकि उसे अपने परिवार को चलाने के लिए एक लड़की ही चाहिए थी जो उसके बाद इस जगह पर रह सके। और अब वो लड़का स्टोन का गला काटकर उसे मार देता है क्योंकि अब उसका काम खत्म हो गया था। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। उम्मीद करते हैं आपको ये कहानी पसंद आई होगी।